इंक्लेन बैंच बार्बल प्रेस टार्गेट अपर चेस्ट शोल्डर और ट्राइसेब इसे करने के लिए इंक्लेन बैंच पर लेट जाए बार्बल को कंट्रोल मुमेंट के साथ उपर की और प्रेस करे तो अपर चेस्ट मसल को स्क्वीज करे और नीचे लेकर आए तो अपर चेस्ट मसल को स्ट्रेच करें, आप चाये तो इसे स्मीट मशिन पर भी परफॉर्म कर सकते हैं, चार से एट और आट से बारा रिपिटेशन करें फ्लैड बैंच डंबल प्रेस यह चेस्ट मसल की कंपाउंड एक्ससाइज है, इसे आप फ्लैड बैंच पर लेटकर ओलमपिक बारबल या फिर डंबल के साथ पफॉर्म कर सकते हैं, सही फॉर्म के साथ डंबल को उपर की और प्रेस करें तो चेस्ट मसल को स्क्वीज करें और पार्टनर या फिर जीम ट्रेनर का सपोर्ट जरूर ले मशीन फ्लाई चेस्ट मसल को अच्छी शेप देने के लिए और चेस्ट के साइज को चोड़ी बनाने के लिए आप अपनी रूटीन में इसे जरूर एड़ करें या चेस्ट मसल की ऐसोरिशन एक्सरसाईज है जब भी आप मशीन के एंडल को चेस्ट के सामने लेकर आए तो एक से दो सेकेंड के लिए होल्ड करे और धिरे धिरे एंडल को फ्लाई की position में लेकर जाए तो चेस्ट मसल को अच्छी तरह से स्ट्रेच करे सही फॉर्म के साथ इस एक्सेसाइज के आप तीन सेट और दस से पंदा रेपिटेशन करे बॉडि वेट डिप्स काफी अच्छी बॉडि वेट कंपाउंड एक्सेसाइज है अपर बॉडि की ताकत को बढ़ाने के लिए और चेस्ट मसल को अच्छी शेप देने के लिए वीडियो में दिखाए मुताबित पैरलर बार पर आपको इसे परफॉर्म करना है हाथों का बैलेंस मेंटेन करते हुए बॉडि को नीचे की ओर ले जाए तो चेस्ट मसल को स्ट्रेच करे और उपर की ओर लाए तो चेस्ट मसल को स्क्वीज करे आप इस एक्ससाइज को as a warm up के तोर पर डेली ज़रूर पफॉर्म करे इसके आप तीन सेट और जितने ज़्यादा हो सके उतने रेपिटेशन करे डिकलेन बैंच डंबल प्रेस टारगेट मसल लोवर चेस्ट लोवर चेस्ट के साइज को ग्रो करने के लिए और लोवर चेस्ट के फैट को रिडियूस करने के लिए यह वन अप दा बेस्ट एक्ससाइज है इसे करने के लिए आप बैंच को डिकलेन लोग पर सेट करके comfortable weight dumbbell के साथ bench पर लेट जाए जब भी आप dumbbell को उपर की और प्रेस करे तो lower chest muscle को squeeze करे और नीचे लेकर आए तो lower chest muscle को stretch करे 4 set और 8-12 repetition इसके भी करे High to low cable fly with super set push-ups यह इस routine की finishing exercise है जिसे आपको super set में perform करना है सबसे पहले आपको 1 set high to low cable fly के करना है जिसके आपको 10-12 repetition करना है इसे आप cable machine के बिचो बिच खड़े होकर perform करे और बिना कोई rest लिए push-ups exercise के जितने ज़्यादा हो सके उतने repetition करे इस super set से हमरी chest काफी तेजी से चोड़ी बनती है और हमरे chest muscle में काफी अच्छा pump बना रहता है तो आप इस super set को जरूर perform करे प्रिप्ट इसलिए आपको 10-65 deve बना रहता है